hello friends, तो चलिए आज हम देखने वाले हैं कि ये जो हमारे काउंटर्स होते हैं, तंबोला वाले काउंटर्स होते हैं, इनके साथ हम कैसे कमाल कर सकते हैं। यस फ्रेंड्स, आज के जो गेम है हम खेलने वाले हैं इन काउंटर्स के साथ। तो चार ऐसे गेम मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी जिसे आप किसी भी पार्टी में खिलाएंगे, सबको बहुत ज्यादा मजा आएगा और कोई प्रिपरेशन भी नहीं करनी, काउंटर्स लेने हैं और मस्ती करानी है अपनी फ्रेंड्स को। तो चार ऐसे मजेदार गेम आइडिया के साथ jyoti creation kitty with fun में आपका स्वागत है। तो नमस्कार दोस्तों, चलते हैं हमारे इस मजेदार गेमों को कैसे खेलना है। सबसे पहले हमने लेने हैं काउंटर्स और काउंटर्स में हमने लेना है एक डाइस। यस फ्रेंड्स, इसमें वन मिनट का टाइम लिमिट दिया हुआ है और हमें निकालने हैं डाइस के नंबर्स के अकॉर्डिंग इसमें से काउंटर्स। तो काउंटर्स जो रखने हैं हमें एक बाउल के अंदर रखने हैं, प्लेट में मत रखिएगा क्योंकि फैल जाएंगे। एक के ऊपर एक के ऊपर मतलब इस तरह से रखे हुए हों ताकि मेंबर्स को ढूंढने में थोड़ा सा तो डिफिकल्ट हो, गेम में जब भी ज्यादा मजा आता है। तो चलिए टाइम लिमिट स्टार्ट होती है, डाइज में डाइज चलना है, नंबर आया वन, तो काउंटर्स में हमें निकालना है जिस भी डाइज में नंबर वन यूज हुआ वो। अब हम फिफ्टी वन भी यूज कर सकते हैं, वन नाइन नाइनटीन भी यूज कर सकते हैं, वन आगे हो या पीछे हो, वो हमें बस वन वाला काउंटर्स निकालना है। डाइज रोल ऑन करना है फोर, जिस भी काउंटर्स में फोर यूज हुआ हो हमें देखिए फटाफट से निकालना है। बहुत ज्यादा मजा आता है जब हमें मिलते नहीं है। थ्री, थ्री का काउंटर्स मुझे ऊपर ही दिखना है, इसलिए हमने ऐसी गहरी सी बाउल लेनी है ताकि मेंबर्स को काउंटर्स निकालने में, प्लेट में रखेंगे तो बहुत जल्दी इजीली निकाल लेंगे। फोर नंबर, फिर से मुझे फोर दिख रहा है, फोर मुझे नहीं दिखाई दे रहा है ये, ठीक है। Number five, number six, number six, number four, number four, number five. देख रहे हैं आप, फटाफट से होता है गेम और बहुत मजा भी आता है जब सब इस गेम को खेलते हैं। Number one, number six, number six मुझे नहीं दिखाई दे रहा, नाइन है ये, number six, six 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 six, number two, two stop. या मेरा गेम स्टॉप होता है। तो आपने देखा वन मिनट में हमें डाइस के नंबर्स के अकॉर्डिंग काउंटर्स निकालने हैं और जो सबसे ज्यादा काउंटर निकाल लेगा वो बन जाएगा इस गेम का विनर। तो चलिए यहाँ मैं अपने पॉइंट्स बताती हूँ, three, six, nine, ten and eleven. तो यहाँ मैंने इलेवन काउंटर्स निकाले हैं वन मिनट में। इसी तरह से वन बाई वन मेंबर्स आएंगे, इंडिविजुअल गेम खेलेंगे डाइस के अकॉर्डिंग। आप इस गेम को कपल में भी खिला सकते हैं। कपल में खेलना है तो वन पार्टनर हमारा डाइस रोल ऑन करेगा और वन पार्टनर काउंटर्स निकालेगा, वो भी बहुत ज्यादा मजेदार हो जाएगा। तो इसी तरह से ये गेम खेलना है और जो इसका हाई स्कोर रहेगा वो इस गेम का विनर बन जाएगा। चलते हैं अब हमारे सेकंड गेम की साइड कि हमारा सेकंड गेम क्या है। सेकंड गेम के लिए यहाँ आपको अपनी थीम के अकॉर्डिंग दो टैग रेडी करने होंगे। जैसे कि आजकल समर टाइम चल रहा है तो मैंने ठंडा गरम लिख लिया है।
ब्रेकफास्ट लंच लिख सकते हैं, कोई भी ऐसे टू आइटम्स जो आपकी यदि कोई थीम है, एनी थीम है तो रख सकते हैं, या ठंडा गर्म भी मस्त है इन समर टाइम में। तो हमने लिखा है ठंडा गर्म और इस पे डाल दिए है वन टू फोर्टी फाइव और फोर्टी सिक्स टू नाइनटी। शॉर्ट में डाल दिया है एक साइड में ताकि मेंबर्स को क्लियर रहे। तो मेंबर्स को क्या करना है, बिना देखे टेन टेन काउंटर्स उन्होंने निकालने हैं। जैसे मैं निकाल लेती हूँ three six seven eight nine ten, ऐसे ही वन मुट्ठी में उन्होंने निकालने हैं। इसमें से ही अब जैसे बिना देखे मुट्ठी ऐसे बंद करवानी है उन्हें और टेन काउंटर्स गर्म में डलवाने हैं। थ्री सिक्स नाइन एंड टेन, ठीक है। चेक कर लेगा पार्टी होस्ट की टेन टेन काउंटर्स निकालने हैं। टेन टेन काउंटर्स निकालने के बाद अब जो पार्टी होस्ट है वो चेक करेगा कि जो टेन ठंडे में निकाले हैं तो ठंडे में हमारे हैं वन टू फोर्टी फाइव, तो वन टू फोर्टी फाइव तक जितने भी काउंटर्स आएंगे वो हमारे काउंट होंगे। जैसे थ्री हो गया हमारा, सेवनटीन एंड थ्री, देखिए seventy six, sixty five, fifty one, seventy eight, fifty, ये हमारे नहीं काउंट होंगे क्योंकि ये हमारे जाते हैं गर्म वाले काउंटर्स, इसीलिए हमने डिवाइड कर दिए हैं। अब हम इसमें चेक कर लेते हैं कि हमारे इसमें कितने सूट करते हैं, मतलब राइट रहते हैं। जैसे कि यहाँ देखिए, आप देखिए, आप देख रहे हैं ना, गर्म में मेरे ज्यादा छोटे काउंटर्स आए हैं और ठंडे में मेरे बड़े ज्यादा आए थे। अब इसमें ये हमारा निकल जाएगा बाहर, ट्वेंटी थ्री भी आउट है, सिक्सटी टू चलेगा, ट्वेल्व, एटीन, सिक्सटी सेवन, सिर्फ मेरे टू काउंटर्स। तो यहाँ फ्रेंड्स, यहाँ मेरा लक अच्छा नहीं रहा, मेरे तो ओनली फाइव ही नंबर्स बने हैं पूरे, हमने ट्वेंटी काउंटर्स निकालने हैं। आप इसमें कम या बढ़ती भी कर सकते हैं, मीन्स आप फिफ्टीन फिफ्टीन काउंटर्स भी निकाल सकते हैं, ऐसा नहीं है फिफ्टीन काउंटर्स भी आप निकाल सकते हैं इस। या फिर हम, मैं आइडिया दे रही हूँ कि आपको बैक साइड से भी टू टैग बनाने हैं, इन टैगों को मिक्स करके भी रखवा सकते हैं ताकि मेंबर्स चीटिंग ना करें और हमें काउंटर्स निकालने हैं। इसमें तो हम देख के भी निकाल सकते हैं, फिफ्टीन फिफ्टीन काउंटर्स, जैसे आप फिफ्टीन चाहें टेन चाहें, इन्हीं तरह से निकालने हैं और फिर उन टैगों को सीधा करके इस तरह से निकालने हैं और नंबर चेक कर लेते हैं, जिसका हाई स्कोर रहा वो इस गेम का विनर बन जाएगा। इस गेम को भी आप कपल में भी खिला सकते हैं, एक टैग के लिए फ्रेंड वो हस्बैंड निकालेगा और एक टैग के लिए वाइफ। तो इस तरह से ये गेम खेलना है। तो हमारा सेकंड गेम कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं थर्ड की साइड। थर्ड के लिए ना हमें टैग चाहिए ना ही हमें डाइस चाहिए, सिर्फ रखने हैं बाउल में काउंटर्स। इसी तरह से बड़े से बाउल में काउंटर्स रखने हैं। अब हमारा है इसमें लकी, हम मेंबर से पूछेंगे एक कोई भी नंबर्स। हम पार्टी होस्ट इस तरह से हैंड रख लेगा अपने काउंटर्स को ताकि दिखे ना, और मिक्स करके आप बोलेंगे, पार्टी होस्ट पूछेगा मेंबर्स जो भी गेम खेलने आ रहा है कि इसमें हम थर्टी सेकंड भी रख सकते हैं और वन मिनट, वो आपकी चॉइस है। तो उसे पूछना है एक कोई भी नंबर, जैसे कि यहाँ मैं बोलती हूँ थ्री, तो अब मुझे क्या करना है, फटाफट से जितनी भी काउंटर्स में थ्री यूज हुआ है वो हमें निकालने हैं। देखिए थ्री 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 वाले काउंटर्स, थ्री थ्री, मुझे थ्री वाले ही काउंटर्स निकालने हैं, वो नंबर्स आगे यूज हुआ हो या पीछे। आ, फटाफट से ये एक और थ्री मिल गया मुझे। फ्रेंड्स बहुत मजा आता है जब हम ये वाला एक ही नंबर्स के बताएंगे और इसमें मैं बताऊंगी आपको कि टोटल हर नंबर कितना होता है एक डाइस बोर्ड पर, वो भी मैं आपको जल्दी से बताने वाली हूँ। पहले मैं निकाल लेती हूँ three, three three, stop. Time limit नहीं है इसलिए मैं जल्दी जल्दी से फटाफट से आपको गेम बता रही हूँ। तो यहाँ मैंने बोला नंबर थ्री, तो मेंबर्स को कोई जो भी नंबर्स के लिए वो निकाल रहा है, कोई भी नंबर्स वो चूज कर सकता है। यहाँ मैंने थ्री करा था, तो देखना है वन मिनट के अंदर मैंने कितने काउंटर्स निकाले हैं। फ्रेंड्स इसमें भी मेरा पॉइंट्स रहता है, स्कोर रहता है इलेवन। तो यहाँ मैंने निकाले हैं इलेवन काउंटर्स। तो ऐसे ही मेंबर्स को वन मिनट में निकालने हैं। एक बात और मैं क्लियर कर देती हूँ, जो हमारे हर नंबर्स होते हैं, काउंटर्स होते हैं, इसमें मिक्स होते हैं जो भी नंबर्स के वो एटीन। देखिए वन का काउंट काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight nine. इसके बाद वन हमारा इस लाइन में भी यूज हो रहा है, one two three four five six seven eight and nine. तो आप देख रहे होंगे वन वाला नंबर्स भी हमारा एटीन टाइम है। ऐसे ही हमारे हर काउंटर्स होते हैं, टू का काउंटर्स भी ले सकते हैं, one two three four five six seven eight nine, और फिर उसके बाद हमारा टू का आ गया one two three four seven eight nine eighteen. हर काउंटर्स हमारा हर नंबर्स एटीन बार मेंशन होता है बोर्ड पर। तो मेंबर्स को इसीलिए हमें वन मिनट पर निकलवाना है। एटीन मीन्स हमारे काउंटर्स एटीन तो है ही एक नंबर्स के, इसलिए कोई भी नंबर चूज कर सकते हैं और इस गेम के साथ खेल सकते हैं। अब आता है नंबर हमारा फोर। नंबर फोर को हम खेलेंगे इस बोर्ड के साथ। यस फ्रेंड्स, वो नंबर फोर गेम खेलने के लिए हमें चाहिए एक बोर्ड। बोर्ड पर हमें लगवाने हैं काउंटर्स, लेकिन आज जो काउंटर्स लगवाएंगे वो लगवाएंगे हम उल्टा एंड सीधा। चलिए कैसे, मेंबर्स को बोर्ड दे देंगे और हम काउंटर्स इसी तरह से बाउल में रखेंगे। इसके बाद हम उन्हें देंगे टाइम लिमिट वन मिनट का, उन्हें लगाना है बोर्ड पर काउंटर्स। वो कैसे लगाने हैं उल्टे सीधे मैं बताती हूँ। जैसे एक उठाया तो उन्हें क्या करना है, आगे और पीछे वाले नंबर्स को ज्वाइन करना है, मींस प्लस करना है। जैसे फोर और एट ट्वेल्व, तो जो टोटल क्या बना ट्वेल्व, तो हमें जो काउंटर्स लगाना है वो ट्वेल्व के ऊपर लगाना है। यस फ्रेंड्स, यही उल्टा सीधा है, काउंटर्स को फोर्टी एट के ऊपर नहीं रखना, इन दो को प्लस करके जो भी काउंटर्स का नंबर बन रहा है उसके ऊपर रखना है। जैसे ट्वेल्व है, ये है हमारा थ्री एंड टू फाइव, तो फाइव के ऊपर आ जाएगा। नेक्स्ट नंबर है one and three four, seven and nine sixteen, सिक्स एंड थ्री नाइन, देख रहे हैं आप फटाफट से। अब सिक्स एंड ज़ीरो, सिक्स में ज़ीरो प्लस करेंगे तो सिक्स ही रहेगा। अब जैसे कि नंबर आया हमारे हाथ में, काउंटर्स आया फाइव, ऑलरेडी यहाँ रखा हुआ है फाइव, तो इसको हम कर देंगे आउट। अब हम आगे चलते हैं, फोर एंड सेवन हो जाता है हमारा eleven, five and zero five, तो इसको भी आउट में कर देंगे। Three and zero three, one and six seven, अब seven, one and eight nine. अब नाइन पर हमारा काउंटर्स ऑलरेडी रखा हुआ है, कोई भी काउंटर्स हो सकता है, नाइन का प्लस बहुत सारे काउंटर्स बनते हैं। वन एंड तो हम इसे आउटसाइड रख देंगे। इसी तरह से वन मिनट तक हमें लगाने हैं काउंटर्स, और जो सबसे ज्यादा लगा लेगा वो बन जाएगा इस गेम का विनर। तो फ्रेंड्स, जब ये टोटल करे जाते हैं और काउंटर्स को उनके ऊपर नहीं रख के हम अलग रखते हैं, उल्टा सीधा रखते हैं, तो बहुत ज्यादा मजा आएगा। तो ऐसे ही ये चारों गेम जो मैं मैंने आज आपके साथ शेयर करे हैं, मुझे जरूर बताइएगा कैसे लगे। थम्स अप पे क्लिक करना मत भूलेगा प्लीज, अपने फ्रेंड्स के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए अपने मेरी वीडियो को, सॉरी। और kitty game jyoti creation kitty with fun जो आपके लिए लेके आता है बहुत ही मजेदार से आपकी पार्टी को और ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए गेम आइडियाज आपके साथ शेयर करता है, इसलिए बेल आइकॉन दबाना मत भूलेगा ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे मेरी हर लेटेस्ट ऐसे मजेदार से गेम आइडियाज के। तो फ्रेंड्स, कौन सा गेम आपको ज्यादा बेस्ट लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा प्लीज। मैं चाहती हूँ कि मेरे आइडियाज आप पता चले कि आपको कौन सा ज्यादा बेस्ट लगता है, किस टाइप के गेम आपको ज्यादा अच्छे लगते हैं। तो जल्दी से जल्दी मुझे कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताएगा कि इन चारों आइडियाज में सबसे ज्यादा आइडिया कौन सा ज्यादा मजेदार है। फिर मिलते हैं ऐसे ही अमेजिंग गेम आइडियाज के साथ jyoti creation के साथ। तो फ्रेंड्स एंजॉय करिए, थैंक यू.